यस्यस्वयं सो भावातिर भावे कृत्सन कर्मन तसमे संग्यान रूपाय नमोस्तू परमात्मनें नमोस्तू परमात्मनें इस्टोब देश करंथ श्लोक नमबर सात छे हमने कल पूरा किया था आचारिय के द्वारा यह शास्त्र फी रचना हुई है पुझ्यपाद स्वामी ने बहुती अज्यात्मिक गरंथ लिखा है इसमें छेटे श्लोक में कहा था क्या कहा था कि जो स्वर्गादिक सुक है मने जो सुक दुक है जो अज्यानियों की मान्यता है न इंद्रिय जन्य सुक को सुक मानता है दुक सुक की कलपना करता है पर द्रव्यों में पर पदार्तों में जो इश्ट निश्ट बुद्धी करता है सुक दुक की कलपना करता है तो कहते हैं कि वो वासना मात्र है वो कैसा है वो वासना मात्र वो कालपनिक है वो यथार्थ नहीं है तो फिर लास्ट में प्रश्ण छोड़ा था कि अगर वो सच्चा सुक नहीं है वो कालपनिक है वो मिथ्या ब्रह्म है वासना मात्र है ऐसी सुक दुख की कलपना करना पदार्थों में तो फिर लोकों को पता क्यों नहीं चल रहा है जगत के जीवों को क्यों समझ में नहीं आता है कि ये पदार्थ सुक दुख का कारण नहीं है ये सुक दुख की मान्यता मात्र कालपनिक है वासना मात्र है ऐसा लोगों को पता क्यों नहीं चलता है ऐसा लोगों को पता क्यों नहीं चलता है देखो यहाँ अब क्या कह रहे है तो फिर यहाँ पर यह कह रहे है कि तो फिर लोग इसमें क्यूं एकाकार हो जाते है और क्यूं पदार्तों को सयोगों को सुख दुख का कारण मानते है एसा क्यूं लोग करते है जगत के जीव ऐसी अवस्था को क्यूं प्राप्त होते है अब इसके अर्थ में इस प्रशना के समाधान में आचार्या ने सात्वा शलोक लिखा कौन सा श्लोक लिखाँ, सात्वा श्लोक, ब्रावर, अब हम पढ़ते हैं सात्वा श्लोक, मैं पढ़ती हुआ से, मोहेन सम्रुतं ज्यानं, स्वभावं लभते नही, मत पुना पुमान पदार्थानां, यथा मदन कोद्रवे श्लोक नंबर सात्व, अन्वयाद, जेम मद उत्पन करनार, कोद्रवो थी, कोद्रवो ना निमित्थी, उनमत बनेला, बनेलो मानस, मानस, पदार्थनू, यथार्थ स्वरूप जानतो नथी तेमज मोथी अच्छादित थैलू ग्यान, वास्तविक स्वरूप ने जानतो नथी एक द्रश्टान्थ दिया यहाँपे, ये गाथा में द्रश्टान्थ दिया क्या प्रश्ण किया आगे, क्या प्रश्ण किया, कि लोग जगत के जीव ये परद्रव्य में सुग्दुप की कलपना क्यू करते हैं, वो तो मावास्ना मात्र है न, सुग्दुप का कारण है नहीं तो भी लोग इसमें ऐसी कलपना क्यू करते हैं, तो इसके लिए सात्विश लोग में जवाब दिया, एक द्रश्टान के द्वारा समझाया कि एक अनाज होता है, कोदो, कोदो होते हैं, न, कोद्रव तो यह आदिवासी लोग होते हैं, तो वे इस अनाज को उबाल कर इसकी शराब बनाते हैं, और फिर यह शराब पीते हैं, तो वे कैसे हो जाते हैं, उन्मत होते हैं, बराबना, उन्मत हो जाते हैं, मानि उनको नशा चड़ जाता है तो यहाँ कह रहे हैं कि ऐसे ही अब ये तो द्रश्टान्त दिया ऐसे ही मो कर्म से अच्छादित थैलू ज्ञान माने मिथ्यात्य के कारण से यह जी जैसा वस्तु का स्वरूप है उसको जानता नहीं है जैसा वस्तु का क्या है तो कहते के वास्तविक स्वरूप है उसको क्या नहीं तो उसके कहते उसको जानता नहीं है माने यह मो दो प्रकार के कर्म है न दर्शन मोनी और चारित्र मोनी की बात नहीं है मो कर्मक के उधई में जुड़ता है मो कर्म का उधई आता है तो अपना जो स्वरूप है उसको भूल जाता है उसको भूला बैठा है और जो मेरा स्वरूप नहीं है वास्तरिक स्वरूप नहीं है शरीर, परद्रव्य, स्त्री, गर, कुटुम, परिवार, रागादी, परणाम इन सब को अपना मान के बैठ गया है उदारन किसका दिया कोदो का दिया ना नशेली वस्तु को ग्रण करता है तो उनमत हो जाता है ऐसे मिथ्यात्व के वश होकर जीव अनादी काल से मो रुपी मदीरा पान करके उनमत हुआ फिरता है माने अपने आपको ही भूल गया भूल आपको भरमतवाद आता है छे डाला में आया है भूल आपको भरमतवाद माने अच्छा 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 धी थैलू ग्यान माने ग्यान भी विप्रीत परिणमरा है ग्यान कैसा परिणमरा है विप्रीत परिणमरा है है न क्यूंके मित्यात्व के वश होकर अपने स्वरुप को यह जीव भूल गया है इंदृय सुक में ही सुक मानके बैठ गया है इन विशयो कोही सुक मानता है तीका नही एटले खरेकर प्राप्त कर तु जान तु न थी धात्तु होना अनेक अर्थ होवा थी शब्द मेडववाना अर्थ मा अने ज्यान ना अर्थ मा पन वप्राई छे जेम के लोक कहे छे मैं तेनू मन मेडव्यू जानियूं कोने ते ज्यान तू नथी ज्यान करता अर्थार धर्म अने धर्मी ना कथन चित तादात में पनाने लीदे अर्थ ने ग्रहन करवाना ज्यानवाना व्यापार मा परिनत आत्मा अर्थ ने ग्रहन करवाना ज्यानवाना व्यापार मा परिनत आत्मा अब आगे देखेंगे ना उसका पूड़ा वो समझाएंगे देखो क्या कहते हैं कोने जान तू नती एक ज्यान किसको नहीं जानता है पहले तो यह समझाया कि यह शब्द किसके प्रयोग में वापरने में आया है परन्त अब देखो अब यह समझाएंगे कि श्लोग का अर कोने ते ज्यान जान तू नती धर्मी और धर्म के बीच में कथन चिद्तादात में पणाया है उपर का ना कथन चितादात में पणाया है क्यू क्यू प्यूंके जो ज्ञान है ना ज्ञान तो अंच है और धर्मी जो है वो अंची है ज्ञान अंच है और धर्मी अंची है कोने जानतु नती स्वभावने लिती वागे कोने जानतु नती स्वभावने कौने जान्तू नથी स्वभावने अन्य पदार्दती व्यावरत भिन बतावामा कारणबूत भाव ते धरम ते स्वभाव छे या स्वभाव समझाया जो ज्ञान है ज्ञान है ज्ञान वो मेरा असाधारन स्वभाव है पहले उपर धर्मी और धर्म को समझाया कि उनके बीट में कतंचित तादात में पना है क्योंकि जो धर्म है ज्ञान है वो अंश है और जो धर्मी है वो अंशी है धर्मी क्या है अंश अग कहते हैं कि असाधारन स्वभाव मेरा जो ज्ञान असाधारन स्वभाव है और वो लक्षन है और उस लक्षन से क्या होता है कि मेरा आत्मा अन्य पदार्तों से मैं उसको भिन कर सकता हूँ उसी को लक्षन कहते है कि मिली जूली वस्तु में से वो लक्ष को अन्य वस्तु में से उसको अलग करे उसे लक्षन कहते है तो ये पहले जो दूसरे पेरिग्राफ में यहाँ पर लक्षन की परिभाशा समझाए स्वभाव को बताया अग आगे कहते बे अत्वा बे थी अधिक मडेला पदार्थो माती कोई खास पदार्थ ने अन्य पदार्थो थी भिन्न बतावनार असाधारन भाव धर्म तेने ते पदार्थो नो स्वभाव कहे छे, कोना स्वभावने शुक्दोक शरीरादी पदार्थोना स्वभावने ते ज्यान केवु छे, ढंकाय लू, आच्छा दित थह जुद छे अधार बस्तुना यतार्त स्वरूपना प्रकाश मां जेनू सामर्द अभीबूत थयूँच अभीबूत एटले डंकाई गयूँच अच्छादित थयूच ए ग्ञान जे छे ने? ते ग्ञान डंकाई ग्ञाण अपना है परन्तु वो ग्ञान धक गया है आच्छा दित हो गया है, स्वरूप को प्रकाशित नहीं कर रहा है, जैसा आत्मा है उसको प्रकाशित नहीं कर रहा है, इसलिए वो ज्यान कैसा हो गया है, तो ज्यान धक गया है, समझ में आ रहा है, और ये जो सुकदुक, शरीरादी, परद्रव्य है न, उसको अपना मानता जे मारू नथी अनी एने मारू माने शे जे नू सामर्द अभीबूत थयूँशे जे परढा पामियो कौना थी? अभीबूत थयूशे? मो थी rectangle जो अभी जॉइन्ट हुए न मेगा बाव जो खुशबू बेन तो मैं एक बार राजो लाएंटि यह सब भी जॉइन देविंद्राइंद्राइंट जोश्णावन यहां पे एक कोदो का ड्रश्टांद दिया स्लोक नंबर यहां यह श्लोक में सिद्धान्त में समझाना है कि मो कर्म के उदई में जीव मो कर्म के उदई में जीव विपरित परणमता है कैसा परणमता है मो कर्म के उदई में जीव जो अपना नहीं है उसा अपना मानता है वास्तरिक स्वरुप को नहीं जानता है और जो अपना नहीं इसको अपना मानता है ये यह पर समझाया अब देखो जो ज्ञान है ना वह अभी बूत हुआ टो वह किसके काहिन से अभी बूत हुआ मोनिय कर्मना विपाक ती उदई थी मोनिय कर्मना उदई मा जुडावा थी ते ज्ग्यान आच्छादित था ही गयू ज्ग्यान को तो मेरा सभाव है परनतु ज्ग्यान ने संगत्ति किस की की मिथ्यात् attitudes की इसलिए वो ज्ग्यान भी कैसा पर्णमा मित्या पर्णमा, आच्छा दित हो गया, स्वरूप को नहीं प्रकाशता है, और किसको प्रकाश राये, पर को प्रकाश राये, मात्र, एक कांपे पर ने प्रकाश है शें, एले के पर नेज पोतानू माने शें, अब आगे केते हैं, जेवी रीते, मढवाडा मणी नो प्रकार्नों नहीं हो थी अनेक प्रकार्नों होई अभी दूसरा द्रश्टांद दिया इदर मनी का द्रश्टांद दिया के मनी होता ना मनी तो मनी के सामने हम अनेक प्रकार के कपड़े रख दे वस्तर रख दे ना तो उसमें अनेक प्रकार की जाई पड़ती है वो कैसा कभी चरीर बाला कभी पैसे वाला कभी गरीब कभी पूरूश कभी कंवी और इहां पर न कहा है और यहांब पर शाचता वाला इस अनिंग प्रागा वाला दिखने वाला आत्मा को ही अपना मानता है माने जो उसका एक्चुल स्वरूप है ज्यान सुभावी है जो शुद्ध आत्मा है नित्य है त्रिकाल है अनन्द गुनात्मक है उसको तो नहीं देटा है उसकी द्रश्टी तो नहीं करता है परन्तु जे आ कर्मना उदई मा थवावाड़ी अनेक अवस्थावों छे नै तो उस उन अवस्थावों को वो अपना मानता है और यह अवस्थावे तो बदल जाती है हम देख रहे कि नहीं यह सारी अवस्ताय उदई बदल जाते हैं, कभी उदई एक समान रहते हैं, नहीं रहते हैं, कभी कोई रोग हो जाए, कभी कोई प्रतिकुल उदई आ जाए, तो हमेशा थोड़ी रहता है, तो बदल जाता है, परन्तु हमें उस उदई में हमें अपना तत्व नहीं बूलना ह हमें अपने ग्यायक को नहीं बूलना है क्योंकि अगर हम उस उदई में जुड़ते हैं, वापस हम ऐसे कर्म बांदते हैं, प्रतिकुल उदई आये, भविष्य में, इस परकार के हम कर्म बांदें, अशूप कर्म बांदेंगे, तो वापस ऐसे उदई आएंगे, तो उस समय भी हमें जागुरूती रखनी है कि मैं तो जानने वाला ही तत्व हूं ये उदई ये परणाम ये सयोग सब आने जाने वाले हैं ये कायम रहने वाले नहीं है और ये मेरे से अठ्येंट भिन्न है ऐसा बारं बार हमें ये मोग को तोड़ने का क्या करना चीए अभ्यास करना च ये आता है घ्यानी को भी आता है कि नहीं उदई शीता जी को आए जाता है 3 चांद वाले होग को भूलना नहीं है तो फिर में अझय सयोग की क्या बात करें ये तो सब उदई का खेल है परन्तु ये उदई से उदई भाव से मेरा पारणामिक भाव मेरा स्वभाव भाव कैसा है तो भिन्न है यहाँ पे देखो क्या कहरे शिश्य प्रश्न करियो अमूर्ध आत्मानो मूर्ध कर्म द्वारा अभीभूत पराभव ठयो केवी रिते ठयो केवी रिते योग्या छे अमूर्ध आत्मा छे अने मूर्द कर्म द्वारा ए अभीबुद थाई जाए, एटले के आच्छा दित थाई जाए, ए ढंकाई जाए, तो ए के विरीते पॉसिबल छे, तो उसका जवाब दिया, तेना उत्तरमा आचारे कहे छे, तु कहे छे के जेन जान तोज नथी, कोण ते पुरुष, एटले मद उत्पन करनार कोद्रो वो थी, कोद्रो वो ना निमित थी, किसको नहीं जानता है, घट पटादी पदार्मा बद्दू लई ले हूँ, ए घट पटादी सयोग, शरीर, नौकर्म, द्रविकर्म, भावकर्म, सब कुछ ले लो, इन किसी को ये जो उन्मत थहला जो व्यक् इश्य में मेरे होने वाले है, इसलिए यहां पर कहरें कोद्रो का द्रश्टान देकर हमें समझा रहा है, समझा रहा है आचारे देव, कि छे डाला में भी जो पंडित दौलत राम जी ने कहा ना, कि मोह महामद पियो अनादी, भूल आपको भरमत वादी, इस नशे का नाश करना है, इस मिध्यात रूपी जो नशा है, मोह है, जो विपरीत माननिता है, उसका नाश हो हमें इस भव में हमें अपना काम करना है, यह एक एक शलोक हमें अपने ज्यायक को बताने वाला यह सारे शलोक है, हम कभी भी अपने सुभाव को ना भूले, पतंग आकाश में कही की भी उड़े हाथ में से दोर छुटिती नहीं है ऐसा कैसे भी प्रसंग उदरी परिस्तिती पर ना हो जाए परन्तु हम अपने ग्यायत का दोर कभी द्रश्टी में से शद्धा में से छोड़ेंगे नहीं आज ये एक बहुत सुंदर परमात्म प्रकाश तुबे पढ़ रही नरक में जाना भी मंजूर है परन्तु मिध्यात्व के साथ हमें स्वर्ग भी जाना मंजूर नहीं है तो जब की गाथा है लिखिए परमात्म प्रकाश में के नरक मिध्यात्व के साथ नरक जाना भी ज्यानी के था हम तैयार है परन्तु मिध्यात्व के साथ हमें वो अनु वो पुन्य का उदे क्या काम का वो पैसे क्या काम के कि जिसके लक्ष से जिसके लक्ष से क्या होता है तो कहते है पाप का बंद होता है और वो ही पाप क्या कराएगा तो कहते है कि मुझे संसार में रख़ाएगा इसलिए मुझे ऐसे सयोग नहीं चाहिए कि जिसके कारण से प भावना होती है माने यह पुन्य का उदई भी ज्यानियों को नहीं चाहिए तुछ जानते हैं क्योंकि पाप और पुन्य का उदई दोनों संसार का कारण है ऐसे हम भी कोई उदई कोई सयोग में कोई परणाम में अटके नहीं और हम अपने सुभाव को ना भुले इसी मंगल के साथ अपन ये स्वाद्य यहां ही पूरा करते है मैंने आज वो मैसेज नहीं दे पाई थी इसलिए मैंने तुड़ा टाइम भी अपन ले लिया अपन कल मिलते हैं शाम को मिलते हैं वापस जैन चित्दानत प्रवेशिकाग में साड़े साथ बजे ठीक और अपन कल वापस यह सात्वा श्लोक है उसको हम डीटेल में समझेंगे मैं जिनवानी स्थी ले लेती हूं निज निदी निज में बताई यह अनंत उपकार है इसके लिए जिनवानी मा को वंदनाशत बाहर है आप लोग भी इतने बिजी शेडूल में होने के बावजुद्धी आप लोग सब आ जाते हो आप लोग की इतनी रूची है वो ही बता रही है बताता है आप लोग इतना ताइम से आ जाते हो तो आपकी रूची बताती है क्या आपको कितनी रूची है सुभाव की ऐसी हम आ अनन्त काल हम सब चित डाले में विराजमान हो जाए इसी मंगल भाउना के साथ हम स्वाध्यय पूरा करते हैं। बोलो अनन्ता अनन्त सित परमेश्टी भगवान नो